युदावाज, लियाद है इनकी सरकार, लाल टेन प्रदेश बना के रख दिया सा इनोंने मंदुप्रदेश को, हमारे बच्चे राद को पंड ही पाते थे, कि तो भुजदी थी कहाँ, तो शिवराएं ने आकर प्रदेश को रोशन कर दिया, पुरिये प्रदेश का जीवन अंदकार में धक्यलकर गय थे ये लोग तो माप करो महराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार अरे जब होनहार बच्चे लोन और एडमिशन के लिए तरस रहे थे तब ही अपने बच्चों को बिदेश भेच कर इतरा रहे थे ये तो शिवराज था जिसने आकर इन मिधा भी बच्चों का हाथ था माण अब हमारी तरक्की देखी नहीं जाती इनसे माप करो मारा हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार ये लोग जब दिल्ली जाकर एक परिवार की सेवा में व्यस्त थे ना तब शिवराज था जो केंदर सरकार से प्रदेश के लिए फंड ला रहा था अपने आकाओं की सेवा से फुर्सत मिलती तो ये देख पाते ना हमारी और प्रदेश की जरूरतों को माब करो महाराजी हमारा नेता तो शिवराज दे विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार दस सालों में बूंद बूंद के लिए तरसा दिया था फसलों को खेत बंजर दिखने लगे थे दर्द तो हमारा सिफ शिवराज ने समझा किसान का बेटा है ना गाउं गाउं में नहर और विजली ले आया वो अरे पानी खाद और यूरिया तक के लिए तरसा दिया था इन्होंने किसानों को माफ करो महाराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भज़पा को वोट दे आप देख रहे है दखल न्यूज टीवी की बहू और केंद्री मंत्री स्मृती इरानी ने 36 गड़ के कई लाकों में बीजेपी का प्रचार किया इस्मृती को देखने और सुनने के लिए बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे केंद्रे मंत्री स्मृति इरानी राइगड में बीजेपी के प्रचार के लिए पहुँची तो उन्हें देखने के लिए लोगों का होजूम उमर पड़ा राइगड के सर्या खेल मैदान में बीजेपी प्रत्याशी रोशनलाल के पक्ष में सभाले ने पहुची स्मृति रानी उनको देखने और सुनने के लिए लोगों की खासी भीड रही एक सत्य आज आपको बदलाने आई हूँ कि जिस राहूल गांधी के नेत्रित्तों में कॉंग्रेस पार्टी 36 गड़ में अपनी घोष्णा पत्र की चर्चा कर रही है अगर अपने घोष्णा पत्र को खोल कर देख ले तो उस घोष्णा पत्र में तियेंगे कही वादे ऐसे हैं जो स्वैन राहूल गांधी अपनी लोग सवाचेत्र में कर चुके हैं अपने ही लोगता छेत्र में लोगों को धोगा दे चुके हैं बशनकूर्टी ना कर पाए हैं और अब आए हैं शर्टिस गड़ को सपने दिखाने आप देख रहे हैं दखल न्यूज याद है इनकी सरकार जब ये दिल्ली में बैट कर बुल छर्रे उड़ा रहे थे ना तब एक शिवराज भाईया ही थे जो हमारी लाल्लियों की पढ़ाई लिखाई उनके शादी ब्या की फिकर मामा बन कर कर रहे थे आधी आबादी का दर्द समझ में नहीं आता था इन्हे अरे माफ करो महराज हमारा नेता तो शिवराज याध है इनकी सरकार जब ये चांदी के बरतनों में दावते उड़ा रहे थे ना तब शिवराज ही था जो एक रुपे किलो में अनाज और दो सो रुपे में बिजली देने में जोटा हुआ था गरीब का पेट भरना तो दूर की बात दस सालों में कमर तूर दी थी इन लोगोंने माफ करू महाराज हमारा नेता तो शिवराज याध है इनकी सरकार ये वही लोग है जो गरीबों की टपकती छते देखकर अपना मूँ फेर लिया करते थे वो तो मोदी आया तब जाकर हमारे तरपर पकी छते आए गरीबी हटाओ कहते कहते गरीबों कई हक खा गए थे ये लोग माप करो महाराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार ये जब बुजुर्गों से पैर छुआ कर चौड़े हुए जा रहे थे ना तो हमारा शिवराज उन्ही बुजुर्गों को माबाप मान के तीरफी अत्रा करवा रहा थे हाच वोट लेने की बारी आई तो बुजुर्गों को गले लगाने का ठोंग कर रहे हैं ये लोग ए माब करो माहराज हमारा नेता तो शिवराज